हाय एवरीवन, मैं आपका दोस्त साहिल स्वागत करता हूं अपने चैनल पे। आज करेंगे Speed Test, Performance Test और RAM Management Test Xiaomi 12 versus OnePlus 10 Pro। दोनों ही फ़ोन में मिलता है Snapdragon 8 Gen 1 और मेरे दोनों ही वेरिएंट आठ जी बी रैम के साथ आता है। तो दोनों को हम टेस्ट करेंगे और देखेंगे कितना बढ़िया है। दोनों ही फ़ोन मार्च के मंथ में लॉन्च हो सकते हैं इंडिया में। तो देखते हैं पहले कौन आएगा। Oneplus 10 Pro का तो कंफर्म है, आना ही आना है। Xiaomi 12 या 12 Pro में से अभी कुछ कंफर्म नहीं है। अब आप कहोगे Xiaomi 12 से मैंने कंपैरिजन क्यों किया, क्योंकि इसी टाइम ये ही अवेलेबल था। मैंने कुछ ऐप्स डाउनलोड कर दिए, जैसे जो आप स्क्रीन पर देख सकते हो, कुछ हैवी ऐप्स हैं, कुछ normal daily day to day वाले ऐप्स हैं। और दोनों ही फ़ोन को मैं 120 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट पे करूँगा कि मतलब रिज़ल्ट नॉर्मल जेन्युइन होना चाहिए और कंपैरिजन फेयर होना चाहिए, किसी को कोई एडवांटेज नहीं मिलनी चाहिए। तो जैसे आप देख सकते हो 120 हर्ट्ज़ पे दोनों ही हैं। तो अब शुरू करेंगे ये वीडियो आ, क्या कहते हैं, पावर रीस्टार्ट करके। और अगर वीडियो बढ़िया लगी तो एक Like ज़रूर कर देना, न्यू है चैनल पे तो Subscribe करना। शुरू करते हैं हमारा टेस्ट सारे एक साथ। तो यहाँ पर हम कर रहे हैं इसको रीस्टार्ट। Xiaomi 12 में हमें मिलता है MIUI 13, वहीं OnePlus 10 Pro में मिलता है हमें कलर OS 12.1, मतलब ये चाइनीज़ वेरिएंट इसलिए कलर OS है, मगर जब ग्लोबल वेरिएंट आएगा तो उसमें आपको मिलेगा ऑक्सीजन OS। तो यहाँ पर Oneplus का लोगो पहले आ चुका था, तो शायद Oneplus पहले स्टार्ट हो जाए, बाकी देख लेते हैं, कुछ सेकंड्स में हमें पता चल जाएगा। जी हाँ, Oneplus 10 Pro ने पहले अपना फ़ोन रीबूट कर लिया और Xiaomi 12 थोड़ा सा पीछे रह गया है। तो इसके बाद हम ऐप्स पे चलते हैं और Performance Test भी हो जाएगा। हम साथ साथ में आपको जैसे एन टू टू सबसे पहले मैंने किया और यहाँ पर ऑलमोस्ट सेम टाइम पे स्कोर आया है। मैं इस पर टेस्ट भी करके दिखाऊंगा क्योंकि हमें परफॉर्मेंस भी देखनी है किसकी ज़्यादा बढ़िया है, Xiaomi के फ्लैगशिप की या फिर Oneplus 10 Pro की। वैसे आप कहोगे कि Xiaomi 12 काफ़ी सस्ता है, ऑलमोस्ट बारह हज़ार के पास सस्ता है Oneplus 10 Pro से, मगर दोनों का प्रोसेसर सेम था, रैम सेम थी, इस करके मैंने ये टेस्ट आपको करके दिखाया है। तो यहाँ पर थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में दिखा देता हूँ किसका स्कोर पहले आता है और क्या-क्या स्कोर आएंगे, वो भी हमें आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ पर दोनों ऑलमोस्ट सेम टाइम पे, हल्का सा Oneplus ज़्यादा आगे है। तो Oneplus ninety nine point यहाँ आ गया nine lakh sixty seven thousand, काफ़ी बढ़िया स्कोर आया है। वहीं हमारा Xiaomi 12 eight lakh seventy three thousand पे अटक गया, बाकी पता नहीं क्यों अटका, वैसे बहुत ही कम स्कोर है। लास्ट टाइम जब मैंने अनबॉक्सिंग की थी तो स्कोर काफ़ी अच्छा था Xiaomi 12 का, मगर इस बार स्कोर उतना बढ़िया नहीं रहा। इसके बाद हम ट्राई करेंगे Geekbench 5, इसमें हम ट्राई करेंगे CPU benchmark. तो इसमें अगर देखा जाए तो स्पीड थोड़ी Xiaomi वाले फ़ोन की ज़्यादा लग रही है, बाकी रिजल्ट आने पे पता चलेगा। मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड दिखा रहा हूँ रिजल्ट तक। तो यहाँ पर हमारा स्कोर Xiaomi 12 का जल्दी आ गया, single core 1163, multi core 3210, काफ़ी इंप्रेसिव स्कोर आया है। वहीं हमारा Oneplus थोड़ा अटक गया है, काफ़ी स्लो हो चुका है और स्कोर भी काफ़ी कम है। सिंगल कोर का 675, मल्टी कोर का 3193। इसके बाद हम खोलते हैं CPU throttle, जिसमें Oneplus ने थोड़े से सेकंड से जल्दी खोला। DRM info ऑलमोस्ट सेम था। वाइड लाइन एल वन मतलब फुल एच डी में आप एक्सट्रीम कर सकते हो। आ, उसके बाद हम खोलते हैं play store, Google play store खोल के देखते हैं। तो यहाँ पर लोडिंग में थोड़ा सा बहुत ही माइनर से इफेक्ट से Oneplus ज़्यादा तेज़ था। एक ऐप खोल लेता हूँ, बाद में RAM Management Test करेंगे तो मैं देखेंगे कि फिर से लोड लेता है या वही ऐप खुलता है। दोनों में मैंने एक एक ऐप खोल दिए हैं। नेक्स्ट आता है काइन मास्टर। तो काइन मास्टर में यहाँ पर Oneplus ने पहले खोली है, दोनों में ऐड आई है मगर ऐड पहले Oneplus में आई। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, अगर आप काइन मास्टर में रेंडर करते हो वीडियो तो आपको 4K का सपोर्ट दोनों ही फ़ोन्स में नहीं मिलता। मतलब Snapdragon 8 Gen 1 में 4K का रेंडर सपोर्ट नहीं आया अभी तक, मे बी अपडेट के बाद आ जाए, मगर जैसे मैं वीडियो रेंडर्स करता हूँ, वीडियो एडिटिंग करता हूँ अपने फ़ोन में, तो मेरे लिए बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। प्ले पबजी देखते हैं, एक हैवी गेम है, देखते हैं ये कौन सबसे पहले दोनों में से खोल देता है। तो यहाँ पर लॉगिन का सबके पेज आ गया है, लोडिंग ले रहा है और थोड़ा सा Xiaomi 12 आगे है। हाँ, Xiaomi 12 में यहाँ पर लॉगिन का पेज आ गया, उसमें थोड़ा सा लेट आया, तो Xiaomi 12 ने भी जल्दी खोल लिया इस। तो इसको हम यहीं पर छोड़ देते हैं और नेक्स्ट गेम की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट गेम है Asphalt 9, ये एक हैवी गेम है, मोर देन वन जी बी। तो देखते हैं इसको Oneplus या Xiaomi 12 में से कौन पहले लोड लेता है। तो मेरे हिसाब से दोनों ही ऑलमोस्ट सेम स्पीड पे चल रहे हैं, मगर लोड जो लेगा उसका पता चल जाएगा। तो यहाँ पर Xiaomi 12 ने पहले लोड लिया, तो दोनों हैवी गेम्स Xiaomi 12 ने पहले ओपन किए हैं, जो मेरे हिसाब से काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी मुझे। बाकी RAM Management में देखने वाला है Xiaomi कितना बढ़िया काम करता है। नेक्स्ट यहाँ पर Google Play Store हम खोल चुके थे, तो वही ऐप खोला जो मैंने छोड़ा था। Twitter खोलते हैं तो Oneplus ने Twitter पे थोड़ा जल्दी खोल लिया, एक एक ट्वीट खोल लेते हैं, टेक्स्ट फॉर्म भाई हमारे, और ये साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट यहाँ पर छोड़ दिया। Instagram खोलते हैं तो Instagram पे भी Oneplus ने पहले लोड ले लिया। तो यहाँ पर मैं अपनी ही प्रोफाइल खोल लेता हूँ, तो आप फॉलो भी कर सकते हो। अमेज़ॉन खोलेंगे तो फिर से Oneplus, तो मैंने जो छोटे ऐप्स हैं वो Oneplus जल्दी खोल रहे हैं, मगर हैवी में हमारा Xiaomi ने ज़्यादा अच्छा किया। तो इसमें भी एक कोई पेज खोल लेते हैं, यहीं पर छोड़ेंगे। फिर खोलते हैं नून, ये भी शॉपिंग वेबसाइट है, तो दोनों में ही एडवर्टाइजमेंट आ गई है, मगर Oneplus ने फिर से पहले लोड ले लिया। तो कुछ खोलते हैं यहाँ पर भी, क्या खोलें क्या खोलें क्या खोलें, चलो ये टेबल खोल देते हैं और इसको हम यहीं पर छोड़ के आगे चलते हैं। नेक्स्ट है थ्री डी मार्क, यहाँ पर Xiaomi 12 पहले खुला, लास्ट आ जाता है हमारा YouTube। ऑलमोस्ट सेम टाइम पे दोनों के ही लोड हुए। इसके बाद हम खोलते हैं ये नीचे वाले ऐप्स, कैमरा, डायलर और मैसेज वाला। तो यहाँ पर Xiaomi 12 ने बहुत जल्दी ओपन कर लिया। इसके बाद हम खोलेंगे डायलर, तो Oneplus पहले खुल गया। फिर खोलते हैं मैसेजेस, फिर से Oneplus बहुत ही माइनर डिफरेंस है और तो कुछ बचा नहीं। अब ट्राई करते हैं RAM Management. जो जो मैंने ऐप्स खोले थे मैं उनको फिर से खोल के देखूंगा, वो रीलोड लेते हैं या फिर वहीं पर चलते हैं। तो यहाँ पर हमारा Xiaomi ने रीलोड नहीं लिया, वहीं पर खुला है, मगर हमारा Oneplus रीलोड हुआ है। CPU throttle में भी देखा जाए तो दोनों ने ही रीलोड कर लिया। और DRM info में मैंने वाइड लाइन पे छोड़ा था, ये वाइड लाइन पे ही आया है। Xiaomi ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है। PUBG देखा जाए तो दोनों ही रीलोड हुए हैं, मतलब मुझे था शायद PUBG में आ, एक ना एक तो खुलेगा, मगर नहीं। तो Xiaomi की परफॉर्मेंस अच्छी लगी मुझे और MIUI काफ़ी बढ़िया है, चाइना वाला, इंडिया ग्लोबल वाला तो कुछ अलग ही बात है। तो इसमें गेम भी दोनों की ही रीलोड हुई है, किसी ने रैम मतलब फिर से नहीं ओपन कर दी, तो मतलब RAM Management दोनों की ही इतनी बढ़िया नहीं रही। जैसे आप देख सकते हैं पूरी पूरी गेम लोड हो रही है, तो उसको हम बंद कर देते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा गूगल प्ले स्टोर। यहाँ पर मैंने एक ऐप खोले थे दोनों में, तो यहाँ पर कॉल ऑफ ड्यूटी आ गई Xiaomi 12 में, मगर Oneplus में नहीं आया। काइन मास्टर में भी मैंने छोड़ा था रेंडर पे, तो Xiaomi पे आ गया, मगर यहाँ पर हमारे ऐड आ गई और रेंडर भी नहीं आया। तो Xiaomi 12 की RAM Management काफ़ी बढ़िया है। अगर Twitter पे खोला जाए तो मैंने यहाँ टेक्स्ट फॉर्म ही खोला था, वो खुला हुआ है, उधर नहीं खुला Oneplus पे, तो Xiaomi 12 really good. Instagram, तो यहाँ पर हमारी प्रोफाइल खुली Xiaomi 12 पे, वहाँ पर नहीं खुली। अमेज़न पे वो टेबल था, नहीं अमेज़न पे ये पेज था, ठीक था, दोनों का सही आया है। नेक्स्ट है नून, नून पे वो टेबल था, Xiaomi 12 पे आया है, मगर इस पर एडवर्टाइजमेंट आगे देखते हैं, एडवर्टाइजमेंट के बाद टेबल आता है, नहीं आया। तो Xiaomi 12 की RAM Management काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आई है, रियली शॉकिंग लगा मुझे। और ये भी देख सकते हैं Oneplus पे फिर से रीलोड हुआ है, तो रियली रियली ऑसम। तो आज के टेस्ट की बात की जाए तो Xiaomi ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया RAM Management में, वहीं speed Test में Oneplus की परफॉर्मेंस थोड़ी ज़्यादा बढ़िया थी, आ, मगर हैवी गेम्स मेरे Xiaomi 12 ने जल्दी खोला। तो आपको इन दोनों में से कौन सा बढ़िया लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर कोई और कंपैरिजन चाहते हो, कोई और टेस्ट चाहते हो तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। वीडियो बढ़िया लगे तो एक Like ज़रूर करना और अगर कुछ जानना चाहते हो तो कमेंट भी कर सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में जल्द ही। जय हिंद, वंदे मातरम।